सफलता पाने में लीडरशिप कैसे हमारी मदद करती है और इस स्किल से कैसे हम सफलता पा सकते हैं, ये सब हमें आज की कहानी में जानने को मिलेगा। अगर आप Network marketing बिजनेस में हैं तो ये कहानी आपको मदद करेगी कि कैसे अपनी टीम में लीडरशिप बिल्ड करें और अपनी टीम को कैसे चलाएं और सही मायने में एक सही लीडरशिप होती क्या है, ये सब आपको इस story में समझ में आ जाएगा। इस कहानी से सीख लेने के लिए आपको इस आर्टिकल को पूरा पढ़ना है जिससे आप इस कहानी से लाभ उठा सकें। Best motivational story in hindi. एक एक बार की बात है कि एक फाइव स्टार होटल में दो फ्रेंच व्यक्ति खाना खाने पहुंचे। उन्होंने वेटर को बुलाया और तंदूरी चिकन का ऑर्डर दे दिया। वेटर ने उनका ऑर्डर लिया और अपने काम में लग गया। कुछ देर बाद उनका ऑर्डर आता है और दोनों व्यक्ति खाना खाने लगते हैं। अब खाना खाते खाते वो दोनों जैसे ही मुर्गी के सेंटर तक पहुंचते हैं, उन्हें चिकन में एक चूहे का बच्चा दिखाई पड़ता है। उन्होंने वेटर को बुलाया और बोला कि ये क्या है। तो वेटर पूछता है कि क्या हुआ सर, कोई प्रॉब्लम है क्या? वह दोनों फ्रेंच व्यक्ति उस वेटर पर गुस्सा करने लगते हैं कि ये क्या डाला है तुमने चिकन में। तो वेटर देखता है और उसे उठाकर खा जाता है और वेटर बोलता है कि ये तो सर अदरक की डली है। वह दोनों व्यक्ति गुस्से से बोलते हैं कि ये कोई अदरक की डली नहीं है, ये चूहा है और इसी बात पर उनकी बहस होने लगती है। वह दोनों व्यक्ति बोलते हैं कि ये चूहा ही था। तो वेटर बोलता है कि साहब मुझे यहाँ खाना सर्व करने के पैसे मिलते हैं, न कि चूहे खाने के। इस बात से वह चुप हो जाते हैं और अपना खाना खाने लगते हैं। थोड़ी देर बाद वह दोनों फ्रेंच व्यक्ति अपना खाना खाने के बाद अपना बिल पे करके उस होटल से निकल जाते हैं। ये सारी घटना एक कैमरे में रिकॉर्ड हो रही होती है और उस होटल का मालिक ये सारी घटना अपने ऑफिस की एलईडी पर देख रहा होता है। जैसे ही फ्रेंच लोग वहां से जाते हैं वैसे ही उस होटल का मालिक उस वेटर को बुलाता है। वेटर मालिक के ऑफिस में पहुंचता और पूछता है कि सर मुझसे कोई गलती हो गई है क्या? तो मालिक उससे बोलता है कि ये सब क्या है। तो वेटर डर जाता है और पूछता है सर क्या हो गया? तो मालिक बोलता है कि मैंने सब कैमरे में देखा है, वहाँ पर उस चिकन में चूहा था, पर तुमने उसे उठाकर क्यों खा लिया? तो वह वेटर बोलता है कि सर अगर वहाँ पर ये साबित हो जाता कि वह अदरक की डली नहीं है, वह चूहा था, तो मामला और बिगड़ जाता। इस फाइव स्टार होटल में मेरे जैसे 300 लोग और काम करते हैं और अगर किसी वजह से ये होटल बंद होता तो 300 लोग बेरोजगार हो जाते, इसलिए सर मुझे जो बेस्ट लगा मैंने किया, अब आप जो निर्णय लेंगे वह मुझे मंजूर है। मालिक उस वेटर की बात को सुनकर बहुत खुश हो जाता है और उस वेटर को खुद का एक होटल खोल कर देता है और उसे उस होटल का मैनेजर बना देता है। ये सब उस वेटर की ईमानदारी और उसकी लीडरशिप स्किल के कारण होता है कि उसे एक छोटे से लेवल से इतने ऊंचे लेवल पर पहुंचा देता है। अगर आपको Network marketing बिजनेस या किसी भी अन्य व्यवसाय में सफल होना है तो आपको एक लीडर की तरह सोचना चाहिए, न कि एक मामूली वर्कर की तरह। सफलता पाने के लिए सबसे जरूरी है कि आप अपना काम पूरी ईमानदारी से करें, बिना किसी निजी स्वार्थ के। Best motivational story in Hindi दो। कहते हैं न कि आपकी पोस्ट क्या है, आप कितने बड़े हैं या आप क्या हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क इससे पड़ता है कि किसी भी समस्या के प्रति आपका नजरिया कैसा है। इसी पर एक छोटी सी घटना मुझे याद आ रही है कि एक बार एक जंगल में एक बहुत बड़ी आग लग गई और सारे जानवर बहुत परेशान हो गए। कुछ समझदार जानवर और कुछ लोग उस आग को बुझाने का पूरा प्रयास कर रहे थे, लेकिन जंगल की आग फिर भी काबू में नहीं आ रही थी। कुछ जानवर ऐसे थे जो दूर खड़े होकर देख रहे थे कि तभी उनकी नज़र एक छोटी सी चिड़िया पर पड़ती है। वह छोटी सी चिड़िया पास के तालाब से अपनी छोटी सी चोंच में पानी भर कर लाती और जंगल की आग में डाल देती और वह चिड़िया ऐसा लगातार कर रही थी। तो उन जानवरों ने जो वहां खड़े हुए थे उन्होंने उनसे पूछा कि तुम ये क्या कर रही हो, जंगल की इतनी बड़ी आग तुम इतने से पानी से बुझा दोगी? और वो उस छोटी सी चिड़िया का मजाक उड़ाने लगते हैं। तो वह छोटी सी चिड़िया उनको जवाब देती है कि भले ही मैं छोटी हूँ और मेरी चोंच भी छोटी है, हो सकता है मेरे चोंच जितने पानी से ये आग न बुझे, लेकिन एक दिन जब ये आग बुझ जाएगी तो मेरा नाम भी उन लोगों में आएगा जो आग बुझा रहे थे। कम से कम मेरा नाम उन लोगों में तो नहीं आएगा जो सिर्फ तमाशा देख रहे थे। चिड़िया इतना कहकर अपने काम में दोबारा लग जाती है और इस बात से सीख लेकर बाकी के जानवर भी आग बुझाने में लग जाते हैं। इस घटना से एक बात तो सीखने को मिलती है कि हाइट छोटी भले ही हो लेकिन इरादे हमेशा ऊंचे होने चाहिए। सीख motivation story moral. Network marketing business network marketing business में सफल होने के लिए आपको एक अच्छा लीडर बनना होगा, क्योंकि जब तक आप अच्छे लीडर नहीं बनेंगे आपकी टीम आपकी बात नहीं मानेगी, क्योंकि टीम जो देखती है वही करती है। तो आपको अपनी टीम के लिए एक अच्छा लीडर बनकर दिखाना होगा, क्योंकि इस story में भी यही बताया गया है कि एक अच्छा लीडर अपने कामों से जवाब देता है और उसके बाद दूसरे लोग उसके किए हुए कामों को फॉलो करते हैं। सफलता पाने के लिए ये जरूरी नहीं है कि आपके पास बहुत सारी डिग्रियां होनी चाहिए या आपको बहुत ज़्यादा पढ़ाई करनी पड़ेगी। सफलता डिग्रियां नहीं, स्किल मांगती है। अगर आपके अंदर कोई खास स्किल है तो भी आप सफल हो सकते हैं, जैसे कि लीडरशिप स्किल, कम्युनिकेशन स्किल आदि। यहाँ पर बताई गई दोनों कहानियों से आपको एक बात तो समझ में आ गई होगी कि इस दुनिया में सफलता वही व्यक्ति हासिल करता जो अपना नजरिया सही रखता है। सफलता आपसे डिग्री नहीं मांगती, आपसे स्किल मांगती है और जिस व्यक्ति के अंदर स्किल होती है वह जरूर सफल होता। और जैसा कि story में बताया गया है कि एक व्यक्ति अपनी लीडरशिप स्किल की दम पर कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। इसी तरह की और अच्छी सीख देने वाली Network marketing कहानी के लिए यहाँ पर क्लिक करें। आपको हमारी ये motivational stories in hindi motivational stories कैसी लगी, कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। क्या होती है लीडरशिप स्किल? आज अगर बात की जाए दुनिया की तो दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा जो पीएम नरेंद्र मोदी जी को नहीं जानता हो। आज हर व्यक्ति जानता है कि वह एक ऐसे व्यक्ति है या फिर ये कहें कि वह एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने पूरे विश्व में भारत का डंका बजा दिया है। किसी भी देश या कोई भी इंडस्ट्रीज तभी आगे बढ़ती है जब उस कंपनी या देश का लीडर दमदार हो, उसको चलाने वाला दमदार हो, क्योंकि अगर लीडर सही होगा तो देश और कंपनी दोनों तरक्की करेगी। आज अगर बात करें लीडरशिप स्किल के बारे में तो लीडरशिप स्किल जन्म से नहीं आती, ये स्किल आप डेवलप कर सकते हैं। लीडरशिप स्किल का मतलब होता है ईमानदारी से अपने साथियों को आगे ले जाना, उन्हें सफलता तक पहुंचाना। लीडरशिप की बात करें तो आज हमारे सामने बहुत सारे उदाहरण हैं, जैसे कि मुकेश अंबानी, गौतम अदानी, रतन टाटा जी। ऐसे कई सारे उदाहरण हैं जिनसे हम सीख सकते हैं कि लीडरशिप होती क्या है, कौन होता है सही लीडर। जीवन में बेहतरीन लीडर बनने के लिए कुछ गुणों का होना बहुत जरूरी होता है। दूसरों को क्रेडिट देना, एक सही लीडर वही होता है जो अपने कार्यों का क्रेडिट दूसरों को देता है और अगर कोई समस्या हो जाए या कोई गलती हो जाए तो उसकी जिम्मेदारी खुद लेता है। जैसे कि भगवान राम ने रावण को मारने का सारा श्रेय वानर सेना को दिया था, जबकि भगवान राम खुद ही इतने शक्तिशाली थे कि वह अकेले ही सारा युद्ध समाप्त कर सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं तुम लोगों के बिना अकेले कुछ नहीं कर पाता। हौसला देना, अगर आप लीडर बनना चाहते हैं तो आपको सभी लोगों का हौसला बढ़ाना चाहिए। कुछ लोग लीडर तो बनते हैं लेकिन वह अपने लोगों का हौसला तोड़ देते हैं, ऐसे लोग सही लीडर नहीं होते हैं। अगर कार्य मुश्किल है या अपनी टीम को उसे करने में समस्या आ रही है तो अपनी टीम को मोटिवेट करें, अपनी टीम का हौसला बढ़ाएं। सही फैसला लेना, किसी भी मुश्किल घड़ी में कोई फैसला लेना हो तो अपनी टीम और सभी से विचार विमर्श करने के बाद ही कोई फैसला लेना चाहिए। एक अच्छे लीडर के अंदर यह गुण होना चाहिए। खुश रहें और खुश रखें। कई बार हम देखते हैं कि Network marketing में कई लीडर ऐसे होते हैं जिनका चेहरा हमेशा लटका रहता है। ऐसा व्यक्ति जिंदगी में कभी सफल नहीं हो सकता। किसी बड़े लक्ष्य को पाना है तो खुद भी खुश रहें और साथियों को भी खुश रखें। इससे बड़े से बड़ा लक्ष्य भी आसानी से हासिल किया जा सकता है। मददगार व्यवहार। Network marketing network marketing business में कई बार आपने देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जब तक काम होता है तब तक अच्छे से बात करते हैं, जब तक उनका काम हमसे होता है, लेकिन जैसे ही काम हो जाता है उनका रवैया बिल्कुल बदल जाता है। ऐसे लोग भी कभी सफल नहीं हो सकते। एक सच्चा लीडर ऐसा नहीं करता है। अगर कोई भी व्यक्ति किसी मुश्किल में है तो उसे वहां छोड़ने के बजाय उसकी मदद करें, उसे भी अपने साथ मंजिल पर पहुंचाएं। ईमानदारी। ईमानदारी सबसे बड़ी क्वालिटी है। आप अपने लक्ष्य और साथियों के प्रति ईमानदार होने चाहिए, जिससे आपकी टीम में कोई मतभेद नहीं होगा। और आपने पहले भी एक कहावत तो सुनी ही होगी, honesty is the best policy. Honesty is the best policy. अगर कहा जाए कि सफलता किसी व्यक्ति को चुनती है तो ये गलत भी हो सकता है, लेकिन अगर हम कहें कि व्यक्ति ही अपनी सफलता और असफलता को चुनता है तो ये बिल्कुल सही होगा, क्योंकि एक असफल व्यक्ति कई बार प्रयास करता है, लेकिन एक सफल व्यक्ति सफलता मिलने तक प्रयास करता है और आखिर में सफलता उसके कदम चूमती है। आज एक ऐसी story बताने जा रहा हूं जिससे अगर आप बिजनेस में नए हो तब भी आपको बिजनेस की काफ़ी हद तक समझ आ जाएगी। ये कहानी Network marketing बिजनेस और अन्य बिजनेस या फिर कहें कि हर जगह काम आने वाली कहानी है। ये कहानी हमें बताएगी कि नकारात्मकता में भी सकारात्मक नजरिया कैसे रखते हैं। एक बुजुर्ग व्यापारी था जिसके दो बेटे थे और उन दोनों की शादी हो चुकी थी और उन दोनों लड़कों के बच्चे थे। उस बुजुर्ग व्यापारी की मार्केट में मिठाई की बहुत बड़ी दुकान थी। उसी दुकान पर उसके दोनों बेटे भी काम करते थे जो अपने पिता की मिठाई की दुकान चलाने में मदद करते थे। उनकी दुकान पूरे मार्केट में सबसे अच्छी चलती थी। उस बुजुर्ग व्यक्ति को पूरा शहर जानता था और उसकी बहुत इज्जत करते थे। एक समय की बात है जब दिवाली का समय था। उस समय उनकी मिठाई की दुकान पर बहुत भीड़ रहती थी क्योंकि सीजन था। उनकी दुकान पर एक व्यक्ति आता है और उनसे मिठाई खरीदता लेता है और जाने लगता है। तो वह बुजुर्ग व्यक्ति उस व्यक्ति से कहता है, साहब मिठाई के पाँच सौ रुपये तो दे दीजिए। व्यक्ति, पैसे दे तो दिए और कितने पैसे चाहिए? बुजुर्ग व्यक्ति, साहब अभी आपने पैसे नहीं दिए। व्यक्ति, अरे बूढ़े पागल हो गया है क्या, तुझे पैसे दे तो दिए। और उनकी बहस होने लगती है और इतने में उस व्यक्ति को गुस्सा आ जाता है और वह उस बुजुर्ग व्यक्ति में एक थप्पड़ मार देता है। फिर वहां पर बहुत भीड़ लग जाती तो वहां लोग उस मामले को रफा दफा कर देते हैं। बुजुर्ग व्यक्ति के दोनों बेटे अपने पिता को संभालते हैं, फिर अन्य ग्राहकों को सामान देने लगते हैं। धीरे धीरे रात हो जाती है और दोनों लड़के घर निकल जाते हैं और बुजुर्ग व्यक्ति थोड़ी देर और रुकता है। काफ़ी समय निकलने के बाद जब बुजुर्ग व्यक्ति अपने घर नहीं आता तो दोनों लड़कों को चिंता होने लगती है कि आज जो कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ, कहीं बाबूजी कुछ गलत काम ना कर लें, इसलिए वह उन्हें ढूंढने के लिए निकल ही रहे थे। इतने में वह बुजुर्ग व्यक्ति आ जाता है। बेटा, कहाँ गए थे आप? बुजुर्ग व्यक्ति, मैं उस व्यक्ति को मिठाई देने के लिए उसके घर गया था जिससे आज झगड़ा हुआ था। बेटा, आप उसके घर क्यों गए थे? बुजुर्ग व्यक्ति, आज मैं तुम्हें बताता हूँ कि बिजनेस कैसे किया जाता है। बेटा, मतलब? बुजुर्ग व्यक्ति, जो होना था वो तो हो ही गया, फिर मैं उसके घर गया और मैंने उससे बोला कि सर मेरी गलती थी, जब मैंने हिसाब मिलाया तो सब बराबर निकला, फिर मैंने उसे मिठाई दी और मैं वापस आ गया। बेटा, एक तो उसने मिठाई के पैसे भी नहीं दिए और आप उससे घर जाकर माफ़ी मांगकर आ रहे हैं। बुजुर्ग व्यक्ति, तुमने बिजनेस करना तो सीखा ही नहीं। अगर आज मैं उसके घर नहीं जाता तो वह दूसरी जगह से मिठाई खरीदता और पूरे मार्केट में हमारी बुराई करता, जिससे हमारी दुकान की वैल्यू गिरती, लेकिन अब वह हमारी बुराई नहीं करेगा और हमारे पास से ही मिठाई खरीदेगा। बेटा, लेकिन हमारा जो नुकसान हुआ उसका क्या? बुजुर्ग व्यक्ति, उसको जो करना था उसने किया, लेकिन अब धीरे धीरे उससे पैसा कैसे निकालना है ये तो मुझे पता है। अब वो आएगा तो हमारे ही पास। इसे कहते हैं व्यापारी, चाहे कितनी ही बड़ी समस्या क्यों ना खड़ी हो जाए, लेकिन एक व्यापारी हमेशा अपना फायदा ही देखता है। सीख, मॉरल ऑफ द story, सबसे ज़्यादा जो अहम है उसके बारे में सोचना चाहिए। हमें अपनी सोच को सकारात्मक रखना चाहिए। जिस तरह उस बुजुर्ग व्यक्ति में नकारात्मकता में भी सकारात्मक विचार रखा, उसी तरह हमें भी हर परिस्थिति में सकारात्मक नजरिया रखना चाहिए। अगर आप Network marketing बिजनेस करते हैं या किसी और चीज़ के बिजनेस में हैं तो सबसे पहले तो आपको ये सीखना चाहिए कि बिजनेस करते कैसे हैं, जो कि इस कहानी में बताया गया है। परिस्थिति कैसी भी हो, हमें अपने ग्राहक से अपना व्यवहार खराब नहीं करना चाहिए, क्योंकि कौन सा पेड़ कितनी गहराई रखता है ये हमें पता नहीं होता, इसलिए अपने ग्राहक के साथ अच्छा व्यवहार होना चाहिए। बिजनेस करने के लिए आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी है लोक व्यवहार, उसमें आपको महारत हासिल करनी होगी ताकि आपका बिजनेस किसी भी परिस्थिति में बंद ना हो। इसी तरह की और अच्छी सीख देने वाली Network marketing कहानी के लिए यहाँ पर क्लिक करें।